नमस्कार! Opening a Savings Bank Account पर इस टुटोरियल में आपका स्वागत है. इस टुटोरियल में हम बैंक में Savings Bank Account याने की बचट खाता खोलने की अपचारिकताओं के बारे में सीखेंगे. अठारह वर्ष की आयू का कोई भी व्यक्ति, बचट खाता खोलने का हगदार होता है. हम banking और वित्तिय सेवाएं, देने वाले किसी भी बैंक में बचत खाता खोल सकते हैं खाता खोलने के लिए हमें किसी भी बैंक की करीबी शाका में जाना होगा और form 60 लेना होगा form 60 इस प्रकार दिखता है प्रदर्शन के उद्देशे के लिए मैं SBI Bank का Form 60 उप्योग करूँगी वही Form थोड़े से बदलावों के साथ अन्य बैंकों में भी उपलब्द होगा वो Form एक पुस्तिका के रूप में 4-8 पेजिस का सेट होता है पहले पेज पर हम शीशक Account Opening Form देख सकते हैं अगले पेज पर जाएं Pen Card ना होने की इस्तिती में खाता खोलने का यह Form हमें बरना है सबसे पहले हमें अपना पूरा नाम और पता लिखना है अतह मैं अपना नाम और घर का पता लिखूंगी आगे हमें स्पष्ट करना है कि हम किस तरह का खाता खोलना चाहते हैं उधारन के लिए Savings Bank Account, Current Account मैं Savings Bank Account लिख रही हूं एक बचत खाता वो होता है जिसमें छोटी बचत की जा सकती है हम बचत खाते में संगठित जमराशी पर ब्याज की छोटी धनराशी प्राप्त कर सकते हैं Current Account यानी चालू खाता सामानेता व्यापार के लिए होता है इसमें उपलब्द जमराशी पर बैंक कोई भी ब्याज नहीं देगा लेकिन ओवरड्राफ्ट सुविदा देता है Form 60 पर वापस आते हैं आगे हमें लेंदेन की राशी स्वष्ट करनी है मैं 500 रुपे लिखूंगी आप अपने अनुसार कोई भी राशी लिख सकते हैं अगला छेत्र R.U.S.S.T.T.E.C.S. है यहां मैं No करूंगी चुकि हमने No लिखा हम इन छेत्रों को छोड़ सकते हैं हमें अपने फर्म की साथ एक वैद्र पते का प्रमाण पत्र देना है जैसे की RATION CART पासपर्ट ड्राइविंग लाइसेंस बिजली का बिल आधी चुकि RATION CART सबसे समान्य पते का प्रमाण पत्र है मैं रशन कार्ड लिखूंगी, आप पते के प्रमाण के लिए जो दस्तवेज चाहते हैं लिख सकते हैं, अगला भाग सत्यापन यानि वेरिफिकेशन है, यहां पहले खाली स्थान में हम अपना नाम लिखेंगे, अगले तीन खाली स्थानों में हम वो तारीक लिखेंगे, ज जब आप यह फॉर्म भर रहे हैं, मैं बर्कापुर से हूँ, अता मैं स्थान में बर्कापुर लिखूंगी, आप जहां के निवासी हैं वो स्थान लिखें, अंत्तहा फॉर्म पर हर्स्ताक्षर करें, अगला सेक्शन फॉर्म DA1 यानि नॉमिनेशन फॉर्म है, यह हमेशा नमांकित करने के लिए एक अच्छी आदत है कि खाता धारत उसी व्यक्ति को नमांकित करें, जिसे खाता धारत किसी कारण वर्ष उसकी म्रत्यु के पश्षाद उसके खाते की जमाराशी देना चाहता हो, नमांकित व्यक्ति निम्न हो सकता है, एक वयस्क जैसे जीवन साथ माता, पिता, भाई बहन या एक अल्प वैस्क जैसे अपना बत्चा बतीजी भाणजी या भवदीजा भाण्जा एक बार फिर यहाँ पहले खाली स्थान में मैं राधातिवारी भरूंगी. दूसरे खाली स्थान में हमें उस बैंक का विवरण भरना है, जिसमें खाता है. अतहां मैं बरकापुर शाखा लिखूंगी. आपको यहां अपने बैंक और शाखा का नाम लिखना है. यहां जमा चीजों का विवरण उलिखित करना है. जमा का प्रकार सेविंग्स लियानी की बचत होगा अभी के लिए खाता संख्या खाली रहेगा क्योंकि खाता अभी तक सक्रिय नहीं है। नामांकित व्यक्ति का विव्रन यहां भरना है नाम, मध्य नाम, आखिरी नाम, जम्मकर्ता के साथ संबंध, आयू, जनमतिथी, पता, शहर, पिन और प्रदेश। अगर नामांकित व्यक्ति उस्तारीक को, जो फोर्म में उल्लिखित है, अल्पवयस्क है, तो खाता धारक को निम्न करना है। किसी कारणवर्ष, खाता धारक के निधन की स्थिति में, उनकी ओर से, जमराशी प्राप्त करने के लिए, एक व्यस्क को न्योक्त करना। अगर नावांकित व्यक्ति अल्प वयस्क है, तो हमें इस सेक्षन को भरना है, यहां श्री श्रीमती में हमें नियुक्त वयस्क का नाम भरना है, मैं शांता मिश्रा भरूँगी, फिर पते का विवरण भरें, अगला छेत्र तारीक है, मैं बॉक्सेज में 20, 6, 2015 भरूँगी, फिर मैं स्थान में बरकापूर भरूँगी, आप जहां के निवासी हैं वो स्थान भरें, अंतता दिये गए बॉक्स में हस्ताक्षर करें, इसके नीचे हमें दो गवाहों के हस्ताक्षर, नाम और उनका पता लेना है, गवाह वो लोग होते हैं जो हमें लंबे समय से जानत हैं, आता हमें अपना गवाह बनाने के लिए अपने दो परिजद व्यक्तियों से निवेदन करना है, और फॉर्म के इस भाग को पूरा करना है, यह फॉर्म सिक्स्टी को भरने की प्रक्रिया को पूरा करता है, पेज चार पर जाएं, यहां पहला सेक्षन पहचान का विव सबसे अधिक सामान्य विकल्प सूची बद्ध हैं, पासपोर्ट, वोटर आईडी कार्ड, पैन कार्ड, ड्राइविंग लिएसेंस, हमें अपने पास उपलब्द आईडी के आधार पर सूची बद्ध विकल्पों में से किसी एक पर टिक करना है, मैं वोटर आईडी उसी कॉलम के दूसरे भाग में वोटर आईडी कार्ड पर कदर्शित नमबर लिखें, अगर आपने कोई दूसरा विकल्प जैसे ड्राइविंग लाइसेंस चुना है, तो वो नमबर लिखें, आगे कार्ड जहां से जारी हुआ है वो स्थान लिखें, अंतरतहा कार्ड जा पर टेक करूंगी, उसी कॉलम के दूसरे भाग में रशन कार्ड पर प्रदर्शित नमबर लिखें, अगर आपने कोई अन्य विकल्प जुना है, जैसे बैंक के खाते का ब्योडा, तो वो नमबर लिखें, आगे रशन कार्ड या अन्य दस्तावेज की जारी होने का स्थान भरें, और अन्य दस्तावेज की जारी होने की तारीक भरें, इस पेज का दूसरा सेक्षन परिचे विवरण यानि इंट्रोडक्शन डीटेल्स है, परिचे करता, एक व्यक्ति जिसका पहले से ही बैंक की उसी शाखा में खाता है, उसको हमारा परिचे कराना है, हमें यहां अपने परिचे करता का नाम भरना है, जैसे की परिचे करता की पास्बुक में है, फिर परिचे करता की पास्बुक की तरह ही CIF नंबर और खाता नंबर भरना है, इसके बाद महीने या वर्षों की वो संख्या भरें, जबसे परिचे करता का यह खाता है, आखरी खाली स्थ महीने यह वर्षों की वो संख्या भरनी है कि परीचेकरता आपको कपसे जानता है। यहां हम तारीक भरेंगे, फिर परीचेकरता यहां हस्ताक्षर करेगा, अंततह हम वचन पर हस्ताक्षर करेंगे। अब पेज 5 पर आएं, इस बॉक्स में हमें अपना पासपोर साइस फोटो लगाना है और यहां प्रदर्शित पहले बॉक्स में हस्ताक्षर करने हैं। इसके साथ हमारा खाता खोलने का आवेदन पत्र पूरा होता है और यह हमारे दस्तावेजों की एक कॉपी के साथ बैंक में जमा करने के लिए तयार है। जब हम बैंक जाएं, तो हमें अपने पूर्ण आवितन पत्र और सत्यापन के लिए अपने रशन कार्ड और वोटर आईडी कार्ड की मूल प्रती के साथ रशन कार्ड और वोटर आईडी कार्ड की फोटो कॉपी लेकर जानी है. अगर आपके पास अन्य दस्तावेज हूं, जैसे पहचान और पते के प्रमान पूर्ण हैं, तो निश्यत कर लें कि आपके पास उनकी कॉपी हो. हमें यह भी निश्यत करना है कि हमने अपना पासपोर साइज फोटो पेज 5 पर लगा दिया हो. प्रमानी करण आधिकारी यह चेक करेगा कि फॉर्म ठीक से भरा हो और दस्तावेज सही हूं. एक बार जब सत्यापन पूरा हो जाए तो हमारा आवेदन पत्र प्रसंस्क्रत होगा. हमारा बचत खाता बैंक की उस शाखा में खोला जाएगा. अब हम इस खाते में जो भी राशी जमा करना चाहते हैं, जमा कर सकते हैं. इसे सारा इंशित करते हैं. इस टूटॉरियल में हमने एक बैंक में बचत खाता खोलने की प्रक्रिया को सीखा. स्पोकन टूटॉरियल प्रोजेक्ट टीम अनेक सूचनात्मक और सामानने जानकारी के विश्यों पर आडियो वीडियो टूटॉरियल्स बनाती हैं और प्रशिक्षन कारेक्रामों का आयोजन करती हैं. विश्यों की पूरी सूची के लिए क्रपया. स्पोकन हाइपन टूटॉरियल डॉट ओर जी पर जाएं. अधिक जानकारी के लिए क्रपया. कॉन्टैक्ट एक स्पोकन हाइपन टूटॉरियल डॉट ओर जी पर लिखें. आशा करती हूँ यह टूटॉरियल आपके लिए उप्योगी था. आयाइटी बॉम्बे से मैं प्रुतियारे आपसे विदा लेती हूँ. हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।